अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश हो आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं रब्बी ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से, जो हमारे दिलों का सुकून है। आज हम आपके लिए आलू कीमा के मिक्स samosa की रेसिपी लेके आए हैं। बिल्कुल अलग अंदाज से हम बनाएंगे आज। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब, बिल्कुल क्रिस्पी और बाज़ार से भी अच्छे आप समोसे घर पे बना सकते हैं। तो आपने वीडियो को ध्यान से देखना है। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए एक कढ़ाई हमने रखी हुई है और कढ़ाई जैसे ही गर्म होती है इसमें हम तेल शामिल कर देंगे। दो टेबल स्पून यहाँ पे तेल की क्वांटिटी हम थोड़ा कम ही डालेंगे। और जैसे ही तेल गर्म होता है तो इसमें हमने दो से तीन तेज़पत्ता और थोड़े से दालचीनी के टुकड़े शामिल कर दिए हैं। और उसके बाद एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। थोड़ी देर तक हम इसको चला के पका लेंगे। अच्छी सी खुशबू आने लगे, अदरक लहसुन भुन जाए तो उसके बाद हम इसमें कीमा शामिल करेंगे। आंच थोड़ा सा तेज़ हो गई थी, आंच को थोड़ा सा लो रख के अदरक लहसुन को भूनिएगा। तो देखिए यहाँ पे साढ़े तीन सौ ग्राम कीमा हमने इसमें शामिल किया है और हम इसके साथ अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट भूनेंगे तो कीमा अपना पानी रिलीज़ कर देगा और इसी भुनाई के साथ ही इसमें हम नमक शामिल कर देते हैं। तो नमक को हम कीमे के हिसाब से शामिल कर रहे हैं, तो यहाँ पे आधा चम्मच हम नमक शामिल कर देंगे। और उसके बाद हम इसको ढक्कन लगा के तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक गलने के लिए रख देंगे। आंच को हम लो कर देंगे और बीच में एक आध दो दफ़ा चला भी देंगे। तो यहाँ पे देखिए कीमे ने अपना अच्छा खासा पानी छोड़ दिया है। यहाँ पे कीमा करने के बाद हमने कीमे को धुला था तो इसलिए हम पानी शामिल नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे बीस मिनट के बाद मैंने आंच को बंद कर दिया था और आंच को बंद किए हुए भी काफ़ी टाइम हो गया है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से कीमा गल भी चुका है और पानी भी इसका खुश्क हो चुका है। तो हम यहाँ पे जो तेज़पत्ता, दालचीनी वगैरह हमने जो बड़े मसाले डाले हैं इसको हम निकाल देंगे और कीमे को हम साइड पे रख देंगे। और अब हम चलिए आलू वाली स्टफिंग बना लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए पैन हमने गर्म होने के लिए रख दिया है और पैन जैसे ही गर्म होता है तो इसमें हम तेल शामिल करेंगे तीन टेबल स्पून के करीब और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें देखिए एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच ज़ीरा हमने शामिल कर दिया है। और फ़ौरन से ही शामिल करते ही जैसे ही वो चटकने लगे हमने फ़ौरन से प्याज शामिल कर देनी है। तो एक बड़े साइज़ की प्याज को हमने इस तरीके से छोटी छोटी सी बारीक बारीक सी कट कर ली है, इसको शामिल कर दिया है। अब प्याज को हम फ्राई करेंगे। आंच को हमने मीडियम रखा हुआ है, ना तो ज़्यादा लो है ना तो ज़्यादा हाई है। मीडियम आंच पे हम इसे फ्राई करेंगे और बहुत ज़्यादा देर तक हम फ्राई नहीं करेंगे। तो तकरीबन दो मिनट तक हमने प्याज को फ्राई कर लिया है। बस प्याज का थोड़ा सा कलर चेंज हुआ है, ट्रांसपेरेंट हो गई है प्याज। तो उसके बाद इसमें हमने देखिए तीन सब्ज़ मिर्चों को बारीक कट कर लिया है, उसको शामिल कर देते हैं। मिर्चें अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें, कितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं। वैसे समोसे वगैरह लोगों को चटपटा ही पसंद होता है, तो इस हिसाब से आप शामिल कर लें। तो यहाँ पे देखिए कुटी हुई लाल मिर्च आधा चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक चौथाई चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पे ज़ीरा पाउडर हमने शामिल कर दिया है मसालों में।
प्याज में हम शामिल करके थोड़ा सा भूनेंगे मसाले को, बहुत ज़्यादा देर तक हम नहीं भूनेंगे, बस हल्का सा हम मसालों को भून लेंगे। और उसके बाद इसमें हम शामिल कर देंगे एक बड़े साइज़ के टमाटर, जिसको कि हमने बारीक कट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पे हमने टमाटर को भी शामिल कर दिया है और टमाटर के साथ हम थोड़ा सा मसाले को भून लेंगे। तो तकरीबन एक से डेढ़ मिनट तक देखिए हमने मसालों को टमाटर के साथ भून लिया है। बहुत ज़्यादा टमाटर मैश भी नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए दो मीडियम साइज़ के आलू, इनको हमने उबाल के अच्छे से मैश कर लिया है। बस हाथों से ही हमने इसे मैश कर लिया है। ग्रेटर से हम ग्रेट नहीं करेंगे, थोड़ा सा इसका चंक्स रहेगा तो फिर अच्छा लगेगा समोसे में। और अब इन मसालों के हिसाब से इसमें हम नमक शामिल करेंगे। आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा ही हमने नमक शामिल कर दिया है। और अब हम अच्छे से अपने आलू के मिक्सचर को भून लेंगे। आँच को हमने मीडियम ही रखना है, बहुत ज़्यादा लो नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं करना है। और इस तरीके से चला के थोड़ी देर तक भून लेना है। आलू अब अच्छे से भून गए हैं तो यहाँ पे देखिए अब हम कीमा शामिल कर देंगे। कीमा तो हमारा बिल्कुल तैयार है, बस खाली थोड़ी सी भुनाई करनी है इसके साथ ताकि बिल्कुल मिक्सचर के साथ मिक्स हो जाए। तो हमने अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भी एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है, अच्छे से भून चुकी है हमारी स्टफिंग। तो इसमें अब हम शामिल करेंगे सब्ज़ धनिया, जो कि अभी हमने बचा के रखी हुई थी, यहाँ पे शामिल कर देंगे। सब्ज़ धनिया अपनी पसंद के हिसाब से ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। तो अच्छे से आप शामिल करेंगे। देखिए कितनी खूबसूरत सी, कितनी प्यारी सी हमारी स्टफिंग तैयार हुई है और बहुत ही अच्छी, बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही लजीज तैयार हुई है। तो इसे साइड पर रखते हैं, ठंडा होने देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई हमने रखी हुई है और कढ़ाई में हम आयल रख देंगे गर्म होने के लिए। हल्की हल्की आंच पे आयल गर्म होता रहेगा और हम समोसे अपने फिर तब तक बना लेंगे। तो आयल जब तक हमारा गर्म हो रहा है हम फटाफट से अपने समोसे बना लेते हैं, जिसके लिए मैंने रेडीमेड पट्टियों का इस्तेमाल किया है। वैसे पट्टियों की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, इंशाअल्लाह ताला हम आपके साथ मुख्तलिफ़ किस्म की पट्टियों की रेसिपी शेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम एक एक पीस को निकाल लेंगे। तो पट्टियों के साथ अगर हम समोसे बनाते हैं तो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, कोई भी बना सकता है, बच्चे भी बना सकते हैं, उनसे भी बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, उसमें फेल होने का कोई चांस नहीं रहता है। तो पट्टियों की इंशाअल्लाह ताला हम मुख्तलिफ रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। और इस तरीके से देखिए हम फोल्ड कर रहे हैं, आपने ध्यान से देखना है इसको फोल्ड कैसे करना है। तो देखिए पहला फोल्ड इस तरीके से करेंगे और फिर इसके बाद इसको उठा के इसके बराबर में इस तरीके से ले जाएंगे और फिर हम इस तरीके से हाथ पे रखेंगे और बीच में यहाँ अपनी स्टफिंग रख देंगे। बहुत ज़्यादा स्टफिंग जैसे हम आलू के समोसे में भरते हैं उस तरीके से नहीं भरेंगे, थोड़ा सा कम ही रखेंगे। फिर भी देखिए अच्छी खासी हमने यहाँ पे स्टफिंग लगा दी है और इस तरीके से उसे एक बार फोल्ड कर देंगे। और फिर हम यहाँ पे हमने यहाँ पे मैदे के घोल को बना के रखा हुआ है, थोड़ा गाढ़ा सा, उसकी लेई को हम यहाँ पे लगा देंगे और फिर इस तरीके से हम उसे चिपका देंगे।
तो देखिए यहाँ पे हमारा एक samosa अच्छे से फोल्ड हो गया है। अब इसको जब हम फ्राई करेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी से अच्छे से हमारे समोसे बन जाएंगे। तो चलिए एक और हम फोल्ड करके आपको बता देते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से रखेंगे और कोने को इस तरीके से हम उंगली की मदद से इस तरीके से करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से कॉर्नर हमारे बनेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इस तरीके से फिर से बना लिया है और इसको हम उठाएंगे और इसमें हम अपनी स्टफिंग रखेंगे। बिल्कुल देखिए कॉर्नर हमारे सील हुए हैं। तो यहाँ पे तकरीबन दो चम्मच हमने स्टफिंग रखी है और देखिए इस तरीके से थोड़ा सा बराबर करेंगे और इसको फिर इस तरीके से अच्छे से हम टाइट से इस तरीके से करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से टाइट से हमारे समोसे बनेंगे। तो फिर से हमने अपने उस मिक्सचर को जो कि हमने मैदे का बना के रखा हुआ है उसको लगा लेते हैं और लगाने के बाद हम इसे अच्छे से सील कर देंगे। तो इसी तरीके से हम अपने सभी समोसे को तैयार कर लेंगे और उसके बाद बारी आती है समोसे को फ्राई करने की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है। आंच को हमने थोड़ा लो कर दिया है, बहुत ज़्यादा लो आंच नहीं रहेगी, मीडियम टू लो आंच पे हम फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा लो आंच पे हम फ्राई करेंगे तो बहुत ही ऑयली हमारे समोसे बनेंगे और बहुत ज़्यादा हाई आंच पे हम करेंगे तो फ़ौरन से समोसे काफ़ी डार्क कलर ले लेंगे। तो मीडियम टू लो पे जब हम करेंगे तो बहुत ही प्यारे से पिंक पिंक कलर के हमारे समोसे तैयार होंगे और बहुत ही क्रिस्पी भी बनेंगे। तो इसलिए आज का ध्यान आपने बहुत ज़रूर रखना है और जितने समोसे आसानी से आ जाएँ आपने उतनी कढ़ाई में डाल देने हैं और थोड़ी थोड़ी देर के बाद साइडों को चेंज करना है। और बहुत ही जल्दी से समोसे फ्राई हो जाते हैं क्योंकि पट्टियाँ बहुत ही बारीक बारीक सी होती हैं तो बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। अंदर हमारी स्टफिंग भी पकी हुई होती है, उसको भी पकाना नहीं होता है। तो लगभग तीन से चार मिनट के अंदर ही हमारे समोसे अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी फ्राई होते हैं। यहाँ पे देखिए साइडों को चेंज करके हम पकाएंगे तो फिर इस तरीके से बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा, फिर डार्क से हमारे समोसे नहीं बनेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ चुका है, समोसे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो समोसों को हम निकाल लेते हैं। देखिए माशाअल्लाह चेक करें कितने प्यारे से हमारे समोसे बने हैं। तो इस तरीके से हमने पूरा फ्राई करके समोसे को निकाल लेना है और फिर दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो वीडियो आके यहाँ पे ज़रा भी अच्छा लग रहा हो तो फटाफट से वीडियो को एक लाइक कर दें। चैनल का हमारे विजिट करें, आपको हमारे चैनल पे बहुत ही ईजी, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े मज़े की रेसिपीज़ मिलेंगी। तो चेक करें माशाअल्लाह कितने ज़बरदस्त समोसे बनकर तैयार हुए हैं। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ। चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी दिल से दरख्वास्त है कि अपने इस channel easy recipe by Shabina को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकान भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में, उम्र में, घरों में, ज़िंदगियों में बरकत अता फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह किसी टेस्टी, किसी मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।